Subscribe TAG TV YouTube channel and press the notification button.
Pakistan की तमाम अपोजिशन जमातों ने गुजरांवाला में इकट्ठे होकर Pakistan की अफवाज के सिपह सलार के ख़िलाफ़ एक बार फिर नारे लगाए।
जनरल कमर जावेद बाजवा साहब, ये सौगात आप ही की दी हुई है। आप ही इस मुसीबत की मारी कौम की परेशानियों का मूजिब हैं।
आज आप लोग नवाज शरीफ और 22 करोड़ अवाम की हकूक की जद्दोजहद के लिए आज मैदान में उतरे हो, तो मैं आपके जज्बे को सलाम पेश करती हूँ।
इनकी ये जो जाली हुकूमत है ना, इसकी इसका जो एंड है उसकी शुरुआत है इंशाअल्लाह।
जमहूरियत चाहने वालों को ये नारे सुनकर बहुत अच्छा लग रहा है, मगर सवाल ये है कि Pakistan की अफवाज के ख़िलाफ़ नारे Pakistan की सियासी जमातों, Pakistan के सियासतदानों, Pakistan के जमहूरियत पसंद टोलों और सिविल लिबर्टीज़ के ग्रुप ने पहले कब नहीं लगाए। ये रीत तो बहुत पुरानी है। अगर हम बहुत दूर Pakistan के शुरू के दिनों में ना भी जाएं तो सिर्फ अयूब खान के ज़माने से ही याद कर लें कि अयूब खान को किस तरह नारे लगाकर रुखसत किया गया था। तो यहाँ पर सवाल ये पैदा होता है कि क्या ये नारे लगने से Pakistan के सियासी मंजरनामे में वाकई ही कोई तब्दीली आएगी? क्या नवाज शरीफ की जो धुआंधार तकारीर मुसलसल अब देखने और सुनने को मिल रही है, क्या वो अभी जागे हैं? ऐसा हरगिज़ नहीं है। नवाज शरीफ तीन बार Pakistan के प्राइम मिनिस्टर रह चुके हैं और तीनों बार उनको चलता किया और तीनों बार उन्होंने इस तरह की बातें की। ये सच है कि इस बार उनकी बातें ज़रा ज़्यादा वाज़ेह हैं, उनके लहजे में तुर्शी ज़रा ज़्यादा है, बज़ाहिर यूँ भी लगता है कि उनके लहजे में क्लैरिटी ऑफ थॉट ज़रा ज़्यादा है, लेकिन मैं हमेशा Pakistan की सियासी सूरत हाल पर तबसरा करते हुए अपने दोस्त मुख्तार हुसैन खरल का एक शेर याद करता हूँ, तेरे लहजे में जो रद्दो बदल लगता है, इसके पीछे कोई सरगर्म अमल लगता है। तो इस लहजे में जो रद्दो बदल है मियाँ नवाज शरीफ के, उन्होंने जो खामोशी तोड़ी है, तो इसके पीछे कौन नजर आता है? बात बिल्कुल वाज़ेह है कि इसके पीछे भी पाकिस्तानी इस्टेब्लिशमेंट के कोई ऐसे ग्रोह नजर आते हैं जो इमरान खान को एग्जिट स्ट्रेटजी देना चाहते हैं, जो इमरान खान को मुश्किल हालात से निकालना चाहते हैं। नवाज शरीफ, मौलाना फ़ज़लुर रहमान, आसिफ जरदारी, बिलावल भुट्टो और तमाम सियासी लीडर ये तो कह रहे हैं कि सेलेक्टर्स ने सेलेक्ट किया इमरान खान को, मगर ये नहीं कह रहे कि वही सेलेक्टर्स अब इमरान खान की परफॉर्मेंस से मायूस होने के बाद उसको एग्जिट स्ट्रेटजी दे रहे हैं, ताकि बिल्ली चूहे का Pakistan की सियासत में जो खेल शुरू दिन से चला आ रहा है वो चलता रहे। ये शख्स अगर प्राइम मिनिस्टर की हैसियत से कामयाब नहीं हुआ तो धरनों की हैसियत में तो कामयाब रहा था, और आइंदा फिर ये इसी हैसियत में मज़ीद कामयाब होगा और फिर प्राइम मिनिस्टर बन जाएगा। तो Pakistan की सियासत में बिल्ली चूहे का जो खेल है वो दर हकीकत कब ख़त्म होगा? ये एक अहम सवाल भी है, इसका जवाब सबको चाहिए और ये एक अहम कंसर्न भी है। मियाँ नवाज शरीफ अब अपनी तकरीरों में खुल के तो कह रहे हैं कि बाजवा साहब आप ही इसे लाए थे और आप ही अब कौम के मसाइल के ज़िम्मेदार हैं। फ़ौज के सिपह सलारों पर यह ज़िम्मेदारी सियासतदान पहले भी डालते रहे हैं। Pakistan में जमहूरियत को चाहने वाले असल में इस सवाल का जवाब ढूंढ रहे हैं कि आखिर कब Pakistan के सियासतदान सच्चे दिल से Pakistan की फ़ौज को सियासत से मुकम्मल तौर पर अलग करने में कामयाब होंगे, क्योंकि इस वक्त जो सियासी मंजरनामा नज़र आता है उसके मुताबिक तो वाज़ेह तौर पर इमरान खान को बचाना भी मकसूद है और Pakistan में अपोजिशन की पार्टियों को इक़्तिदार में इसलिए भी लाना ज़रूरी नज़र आता है कि इंटरनेशनल स्टेक होल्डर्स भी और Pakistan की इस्टेब्लिशमेंट भी मायूस हो चुके हैं इस वक्त के सिलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर से, और वो ये चाहते हैं कि मंजरनामा तब्दील हो। अब देखना यह है कि मंजरनामा किस तरह तब्दील होगा। इमरान खान ने तो इस सियासी जलसे के दूसरे रोज़ ही अपनी टाइगर फोर्स के कन्वेंशन में खिताब करते हुए वही एग्रेसिव ज़बान बरती जो उनका वतीरा है।
मेरी गौर से बात, आज से मेरी पूरी कोशिश है तुम्हें इस मुल्क में वापस लाया जाए और तुम्हें यहाँ आम जेल के अंदर डालेंगे, वीआईपी जेल नहीं होगा।
ये सियासी शोबदाबाजी अपनी जगह पर, लेकिन ये हकीकत है कि Pakistan की एस्टेब्लिशमेंट हमेशा से Pakistan की सियासत में इसी तरह की उथल पुथल करती रहती है। अगर कोई ये समझे कि इस वक्त के अपोजिशन के जलसे Pakistan की एस्टेब्लिशमेंट के कुछ गिरोहों की मर्जी के बगैर हो रहे हैं, तो फिर ऐसा सोचने वालों की यकीनी तौर पर नासमझी होगी। ये बात तय है कि Pakistan की फ़ौज तमाम तरह के सियासी हरबे इस्तेमाल करना जानती है। अब किसी का ये ख्याल कि नवाज शरीफ के फ़ौज के जर्नैल को ललकार देने से फ़ौज की इज्जत एक तरह से ख़तरे में पड़ जाएगी, तो उनकी भूल है। इसलिए कि Pakistan के पंजाबी कल्चर में एक एक्सप्रेशन है जो मैं कई बार अपने टॉक शोज़ में बरतता हूँ कि इज्जत आनी चानी शै बंदा ढीठ होना चाहिए। तो चाहे Pakistan की फ़ौज के ये जर्नैल हों, चाहे इनके जर्नैली इदारे हों, चाहे इनके इंटेलिजेंस इदारे हों, और चाहे सियासतदान हों, चाहे अदालतें हों, चाहे मीडिया हो, वहाँ पर झूठ का दौर दौरा है और इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि कल उन्होंने क्या कहा था, बल्कि एक लम्हा पहले क्या कहा था और आज वो उससे मुख्तलिफ बात कर रहे हैं, क्योंकि वही एक्सप्रेशन पंजाबी का मैं फिर दोहराऊंगा कि इज्जत आनी जानी शाय बंदा ढीठ होना चाहिए, यानी इज्जत तो आती जाती रहेगी, बंदे को ढीठ होना चाहिए। इसी सूरत हाल के पेश नज़र मियाँ नवाज़ शरीफ के जो जलसे हो रहे हैं और जो तकरीरें सामने आ रही हैं, उनके नतीजा में वलवला और जोश तो जमहूरी कुव्वतों को बहुत देखने को मिल रहा है। लेकिन उनको ये ज़रूर सोचना चाहिए कि असल में फ़ौज के अंदर की जो रिफ्ट है, उसके नतीजा में इस वक्त की अपोजिशन पार्टियाँ इकट्ठी हैं और उसका एक फ़ायदा इमरान खान को भी होना है कि इमरान खान जो हुकूमती जंजाल में फंस गए हैं, बड़े आराम से बाहर निकल जाएँगे। अब सवाल यह है कि इमरान खान इस जंजाल से बाहर कैसे जाएँगे? तो ऑफ कोर्स ये बिल्ली चूहे का खेल है, ये कुछ वक्त लेगा और आहिस्ता आहिस्ता एम एन एस रिज़ाइन करेंगे पार्लियामेंट से और नए इलेक्शन आ जाएँगे और फिर इन्हीं अपोजिशन पार्टियों के आमेज़े से एक नई हुकूमत बन जाएगी और इमरान खान फिर अपोजिशन का किरदार अदा करने के लिए तैयार होंगे। सिर्फ इमरान खान ही नहीं, जो भी हुकूमती सेटअप नया बनेगा उस सेटअप में जिनको जगह नहीं मिलेगी वो भी इमरान खान के साथ वक्ती तौर पर शामिल हो जाएँगे, क्योंकि इमरान खान की इस हुकूमत में कौन से इमरान खान के अपने लोग शामिल हैं, वो भी तो दीगर अपोजिशन पार्टियों के ही लोग हैं। और अगर ज़्यादा वाज़े तौर पर कहा जाए तो वो इस्टेब्लिशमेंट के लोग हैं। यहाँ पर एक और सवाल भी उभरता है कि क्या फिर नया Political Set-up आ जाने की सूरत में असल तब्दीली क्या आएगी? तो असल तब्दीली शायद ये आएगी कि जो चाइना के चाहने वाले एस्टेब्लिशमेंट के अंदर लोग हैं, जिनका ये ख्याल है कि ये उनकी तवक्कुआत के मुताबिक नहीं उतरे। इसी तरह दूसरी तरफ हम ये भी देखते हैं कि जो गल्फ स्टेट्स हैं, सऊदी अरेबिया है, वो भी इमरान बाजवा की जोड़ी की पुअर परफॉर्मेंस से बहुत डिसअपॉइंट हुए हैं। तो इस सारी सूरत हाल में मुल्क की इकॉनमी का बुरा हाल है, मुल्क में लॉ एंड ऑर्डर की सूरत हाल और अबतर हुई है, आसपास के ममालिक के साथ और भारत के साथ ख़ास तौर पर ताल्लुकात किसी तरह भी रिपेयर होने की सूरत नहीं निकल रही। तो शायद नया सेटअप आए जो चीन के मकासद भी पूरे कर दे और साथ साथ रीजन में डेवलप होने वाली इंस्टेबिलिटी को भी एड्रेस कर दे।
लेकिन ये सारे काम बहुत ऑपोजिट डायरेक्शंस के हैं, लेकिन हुकूमतों को ऑपोजिट डायरेक्शंस के काम करने पड़ते हैं और उनके यहाँ इतनी सलाहियत होनी चाहिए कि वो ऑपोजिट डायरेक्शंस के काम बयक वक्त कर सके। इमरान खान की हुकूमत और उनको लाने वाले सेलेक्टर्स इस बात में मुकम्मल तौर पर फेल हो चुके हैं। तो नया सेटअप जो आएगा मुमकिन तौर पर, वो शायद इन कंसर्न्स को एड्रेस कर लेगा और शायद को थोड़ा बहुत इकॉनमी पर भी काबू पा ले और शायद थोड़ी बहुत रीजन में जो पीस की टॉक है उसको भी थोड़ा सा बेहतर कर ले। लेकिन नवाज शरीफ के नारों में और तकरीरों में फ़ौज को जो मुसलसल चैलेंज किया जा रहा है और फ़ौज को जो वाज़े तौर पर कहा जा रहा है कि आप अपनी हदों के अंदर जाएं, यानी आप अपनी बैरकों के अंदर रहें, सियासत में मुंह मारी ना करें, तो क्या ये मुमकिन हो पाएगा? मैं ज़ाती तौर पर समझता हूं कि ऐसा मुमकिन नहीं है, इसलिए कि Pakistan की इस्टेब्लिशमेंट और इस्टेब्लिशमेंट से मुतलका इंटेलिजेंस एजेंसी के इदारों बशमूल आईएसआई की गिरफ्त Pakistan के तमाम इदारों, मीडिया और अवामी सतह पर इतनी गहरी है कि जो ये समझते हैं कि नवाज शरीफ उनको चैलेंज कर रहे हैं, दर हकीकत नवाज शरीफ उनकी ईमा पर उनको चैलेंज कर रहे हैं। नवाज शरीफ को भी ऐसा पता है और कहीं कहीं नवाज शरीफ को भी शायद पता ना हो या अपोजिशन पार्टीज को भी पता ना हो कि वो एस्टेब्लिशमेंट के ही काम आ रहे हैं। लेकिन नवाज शरीफ हों, आसिफ जरदारी हों, मौलाना फ़ज़लुर रहमान हों और अब बिलावल भुट्टो, हत्ता कि मरियम नवाज शरीफ, यंग जनरेशन के पॉलिटिशियन, इनको भी इस हकीकत की समझ आ चुकी है कि इनफैक्ट जो ये कर रहे हैं ये डायरेक्ट भी और इनडायरेक्ट भी Pak Army के सियासी जाल में फंसते चले जा रहे हैं और ये खुशी से फंसते चले जा रहे हैं। और इमरान खान तो ऑलरेडी उनके बोर्ड पर 24/7 है, वो मुमकिन है आने वाले दिनों में, महीनों में हट जाएं। हट जाएंगे तो वो भी सुख का सांस लेंगे और फिर खुलकर इसी नए आने वाले सेटअप के खिलाफ धरने देंगे और जब वो धरने देंगे तो उनके पीछे भी Pakistan की आर्मी और उसके इदारे खड़े होंगे। ये सूरत हाल मुझे आइंदा चंद सालों तक तब्दील होती नज़र नहीं आती जब तक इंटरनेशनल स्टेक होल्डर कोई मोजज़ाती फैसला Pakistan के बारे में नहीं करते। आज का मुख्तसर बिला तकल्लुफ़ तजज़िया ताहिर गोरा के साथ देखने और सुनने का बहुत शुक्रिया।
Subscribe TAG TV YouTube channel and press the notification button.